नमस्कार, इस वक्त आप डीटीवी देख रहे हैं। मैं आपको बता दूं 25 नवंबर को मतदान किया गया था। उसी के दौरान डीग जिले के सीकरी क्षेत्र के सिहावली में कल भी झगड़ा देखने को मिला। दो पक्षों में झगड़ा हुआ। वहीं मैं आपको बता दूं, झगड़ा इतना बढ़ गया कि आज सुबह अल सुबह जो है, आज वहां से फिर से खबरें आई कि दो पक्षों में हिंदू और मुस्लिम समुदाय के लोगों में झगड़ा हो गया, जो बीजेपी और कांग्रेस के समर्थक बताए जा रहे हैं, जिसमें कई लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। वहाँ से खबरें आ रही हैं कि पक्षों में झगड़ा और फायरिंग भी की गई है। अभी जो है हालात पे काबू पा लिया गया है। पुलिस बल जो है वो वहां पहुंच चुका है। एसपी डीग एसपी जो है वो वहां पहुंच चुके हैं, यानी कि मामला जो है वो अभी कंट्रोल में है। लेकिन मैं आप सभी से अपील करना चाहूँगा कि व्यवस्था है उसको बनाए रखें। चुनाव जो है अभी वो हो चुके हैं, व्यवस्था को बनाए रखें, आपसी भाईचारे को बनाए रखें, किसी भी तरह से किसी भी माहौल को बिगाड़े नहीं। हिंदू मुस्लिम सब लोग एक साथ रहें, मिलकर रहें। देखिए मैं आपको बता दूं, कल की जो तस्वीरें हैं, कल से ही जो है खबरें आ रही हैं जहां पर आ, हिंदू समाज और मुस्लिम समाज के लोगों के बीच कल से झगड़ा रहा। सिहावली में ऐसे ही दोनों पक्षों की ओर से जहां पर सैनी समाज और मुस्लिम समाज के लोग जो थे उनके बीच में झगड़ा रहा, गिड़ पत्थर चले, पथराव हुआ और उसके बाद फायरिंग की भी खबरें यहाँ से सामने आई। पुलिस बल कल वहाँ पर कहीं ना कहीं उसमें कमजोरी देखी गई और आज सुबह जब ये झगड़ा हुआ उसके बाद पुलिस बल को जैसे ही सूचना मिली तो पुलिस बल वहाँ पहुँचा। शांति, अभी शांति की अपील वहाँ कर रहे हैं और दोनों प्रत्याशी जो हैं उनसे पहुँचने पहुँचने के भी खबर आ रही है कि वहाँ दोनों पार्टियों के नेता जो हैं वो भी वहाँ पहुँचेंगे। अभी हम आपको बता दें जो तस्वीरें दिखाई जा रही हैं सिहावली की हैं, जहाँ पर अभी इस वक्त में अभी पुलिस बल वहाँ पहुँचकर मामले पे काबू पा लिया गया है, शांत कर दिया गया है। बाकी आप देख सकते हैं तस्वीरें आपके सामने हैं। गलियों में पत्थर पड़े हुए हैं, ईंटें पड़े हुए हैं, यानी कि भारी पथराव वहां पर हुआ है। उसके बाद अभी कई लोग जो हैं वो घायल नजर आ रहे हैं, फायरिंग वहां की गई है। सभी से अपील है, मेरी DTV News की अपील है कि आप सब लोग शांति बनाए रखें, व्यवस्था को बनाए रखें, मामले को ख़राब ना करें। सभी लोगों से बार बार मैं अपील कर रहा हूं और लगातार आप हमारे साथ जुड़े रहें। जो भी अपडेट होंगे वो हम आपको लगातार दिखाएंगे। हम आपको बता दें रात जो है बेरू में एक गाड़ी को जलाया गया और बताया जा रहा है कि पुनाई में भी कई गाड़ियों को तोड़ा गया। दोनों जो है कि दोनों ओर से मोर्चा संभाले गए, जहां पर आपने देखा कि भाजपा प्रत्याशी की गाड़ी जो है रात उसको सीकरी में तोड़ दिया गया। उसके बाद जो गुर्जर समाज और बीजेपी के जितने भी कार्यकर्ता और समर्थक थे वो रात थाने पहुंचे। तो ऐसी खबरें आई जहां पर कई जगह दोनों समुदाय के लोगों को एक दूसरे को रोका गया, जहां पर बेरू में गाड़ी को जलाया गया और पुनाई में गाड़ी के शीशे तक तोड़े गए। ऐसी खबरें अभी आ रही हैं। लगातार जो खबरें होंगी वो हमारे साथ आ, आप जुड़े रहिए, वो आपको सबसे पहले दी जाएंगी। अभी हम आपको बता दें सिहावली सीकरी इलाके, सीकरी थाने का इलाका है, जहां पर अभी जो खबरें हैं वहां पर पुलिस बल ने वहां अभी मामला शांत करा दिया है। वैसे कल से ही जब से वहां वोट डल रहा था उस वक्त में भी वहां कल झगड़ा हुआ, दो पक्षों में झगड़ा हुआ। आज सुबह फिर वहां झगड़े की तस्वीरें सामने आई, जहां पर ईंट पत्थर और फायरिंग तक भी की गई। जैसे कि तस्वीरें सामने आई जहां पर लोग जो है कि गोलियां जो वहां चलाई गई हैं, फायरिंग जो की गई हैं, वो वहां पर उठा उठा के दिखा रहे हैं और ईंट पत्थरों से पूरी गली जो है उनमें आपको पथराव नजर आएगा। लगातार आप हमारे साथ बने रहें डीटीवी पर। हर खबर सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और जुड़े रहिए। धन्यवाद।